गुरु हर हाल में अपने शिष्यों की उन्नति चाहते हैं। बापूजी यहाँ बड़ी सरलता से समझा रहे हैं कि अधर्म के दस चरणों से क्यों और कैसे बचा जाए।
अधर्म का मार्ग क्या होता है? कि अधर्म का मार्ग होता है कि पहले दुष्ट का संग मिलता है। असताम संगत, दुष्टों का संग। फिर दूसरा, दूसरी सीढ़ी क्या है? अधर्म की। अधर्मारतः, अधर्म की प्रवृत्ति में लिप्त हो जाना। तो पहले दुष्टों का संग, फिर अधर्म में रति, पाप में रुचि हो जाएगी। फिर तीसरा अजितेंद्रिय, इंद्रियों को वश नहीं करना, रोकना नहीं। जब आए तो खा लिया, जो आए तो भोग लिया, जैसा है कर लिया, मजा मजा मजा। ये अधर्म का तीसरा सोपान है। अपना मंगल चाहें तो जिस जिस चीज के बिना आप नहीं रह सकते, ये भोगे के बिना, खाए के बिना, ऐसा करे के बिना, तो उन गंदी चीजों के बोले हम भोजन के बिना नहीं रह सकते तो भोजन छोड़ देंगे। भोजन व्यसन नहीं है। रोटी दाल के बिना आप सब्जी रोटी से रह सकते अथवा चावल सब्जी से भी रह सकते। तो ये आवश्यकता है। जो गंदी आदत पड़ गई वो तो पता चल जाता है कि इसके पान मसाला है या जो भी तामसिक गंदी आदत है, ज्यादा बोलने की आदत है, तो उसके बिना रह सकते, ठीक काम चला सकते। झूठ बोलने की आदत है तो झूठ के बिना भी, झूठ को कम करते करते झूठ से निवृत्त होने की भी हो सकती। तो जो जो इंद्रिय और मन के द्वारा पतन के तरफ ले जाता है, जो आप शास्त्र, संत और श्रेष्ठ जनों के सामने नहीं कर सकते, अंतरात्मा रोके टोके धर्म के संस्कार, वो छोड़ने का हिम्मत करे। चौथा हो गया कामात्मा, अर्थात कृपण हो गए।
पीछे की बात याद करके दुखी हो रहे हैं, शोक कर रहे हैं। आगे की कल्पना करके ये छूट न जाए, वो छूट न जाए, ऐसा न हो जाए, ये कृपणता आ जाएगी, भय आ जाएगा। नौकरी न छूट जाए, बदली न हो जाए, प्रमोशन न रुक जाए, निंदा न हो जाए, फलाना न रूठ जाए, डिंगना न रूठ जाए। प्रारब्ध में होगा तो होके रहेगा, नहीं तो रुक जाएगा तो रुक जाएगा, अभी से क्या टेंशन करे। तो हजार प्रमोशन होने के बाद भी आत्मा की बढ़ोतरी नहीं होती और हजार रुकने के बाद भी आत्मा की कटौती नहीं होती। तो ये जो भी होगा मरने वाले शरीर के लिए होगा, तो जो भी मिलेगा तो मरने वाले शरीर को मिलेगा, तो उसके लिए डरना क्या। और छूटेगा तो जो पहले नहीं था वही छूटेगा, छूट भी जाएगा तो क्या छूटेगा। हाँ, अपने मैं को तो छोड़ नहीं सकते और शरीर को सदा रख नहीं सकते, ये न छूट जाए वो न छूट जाए, लेकिन ये अधर्म के कारण टेंशन, तनाव और भय हो जाता है। तो असताम संगात, जिनके स्वभाव में संतत्व नहीं है, शास्त्र ज्ञान और संयम नहीं है, ऐसे लोगों के संग से जीवात्मा का पतन होता चला जाता है। फिर मकान बढ़िया है, गाड़ी बढ़िया है, बिजनेस बढ़िया है, नौकरी बढ़िया है, लेकिन शांति नहीं। एक दो आदमी की ये हालत नहीं है, करोड़ों लोग बेचारे खाम खा दुखी हो रहे, अकारण परेशान हो रहे। इतनी सुख सुविधा होते हुए भी पच रहे हैं। भाई भाई में झगड़ा, पति पत्नी में झगड़ा, पड़ोसी पड़ोसी में झगड़ा, इसने ऐसा कर दिया, वो ऐसा करे, ऐसा करे। ये आवश्यकता, कामना और दुख जब होता है तो समझ लेना बेवकूफी का फल है, ना समझी का फल दुख है। जब जब दुख आए दुख ना समझी से दुख आता। फिर चाहे भूतकाल की याद याद करो और आप शोक करके दुखी हो, चाहे भविष्य की कल्पना करके भय करके दुखी हो, चाहे वर्तमान में लोलुपता करके, आसक्ति करके, राग द्वेष करके दुखी हो, लेकिन बेवकूफी के बिना दुख नहीं हो सकता, क्योंकि दुख प्रकृति ने नहीं बनाया, दुख परमात्मा में भी नहीं है और दुख हम चाहते भी नहीं। लो, तो ना समझी का नाम है बेव दुख। ऐसा होना चाहिए, ऐसा क्यों नहीं हुआ? दुनिया ऐसी क्यों है, ऐसी क्यों है? बड़ा अन्याय हो रहा है। अरे बुद्धू भगवान, इतनी सृष्टियाँ एक तुमको दिखती ऐसी तो कई कई सृष्टियाँ हैं। इतनी सृष्टियाँ चला रहे हैं, संचालित कर रहे हैं, तो तुम्हारे से उनकी अक्ल क्या कम हो गई जो तुम जजमेंट देते हो, निर्णायक बनते हो कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ये ऐसा हो गया, ये ऐसा हो गया। मन को समझाओ कि बेवकूफ नंदन, अगर तेरी चाह का होता रहे, ऐसे दूसरा भी जैसा चाहेगा ऐसा होगा होगा। तो सबके चाह के अनुसार हो तो क्या संसार चल सकता है क्या? कभी किसी की, कभी किसी की, थोड़ी उसकी थोड़ी उसकी, धक्का मुक्की से गाड़ी चलती रहती। तो अधर्म की सीढ़ी छठी क्या है? लुब्ध, अर्थात लोभ। कहीं से भी विषय विकारी सुख मिला तो अधिक अधिक अधिक, तो उसमें ज्यादा बल, बुद्धि, तेज, तंदुरुस्ती नाश हो जाए। सातवां है स्त्रीण, अर्थात स्त्री पुरुष संबंध। जन्म जन्म मिलते रहे, ये मेरे कहने में चले, ये ऐसा नहीं करे, वो ऐसा नहीं करे, इससे भी दुख बनाते, ये भी अधर्म का ही बेटा है। तो सातवां है ये स्त्रीण, स्त्री पुरुष में वस्तु में बंध जाना। और आठवां अधर्म का सीढ़ी क्या है? भूत वितहिंसक, अर्थात दूसरों को दुख पहुंचा कर भी भोग और मजा और वाहवाही चाहिए। चाहे पब्लिक पीड़ित हो जाए, तप जाए, भीड़ इकट्ठी करें और अपना बस जय घोष, पैसे इकट्ठे करें, नौकर भूखे रहे, चाहे कैसे भी रहे, लेकिन अपने पास में ये नौवां पाप आ जाता है। अविधाना, अविधान अर्थात शास्त्र के विधान के बिना विरुद्ध आचरण करना। मांस खाना, दारू पीना, भूत, प्रेत, डाकिनी, शाकिनी की उपासना करके भी कुछ किसी का टांग तोड़ना, करवाना या कुछ पाना, ये अविधान रूपी अधर्म नौमा पग चरण है। अवशो जंतु अर्थात पराधीन पशु की तरह हो जाता है, लग जाता है। ये श्रीमद् भागवत का श्लोक का मैंने व्याख्या बताई आपको।